नब्बे के दशक में आई डर मूवी तो आप और हमने देखी होगी, जिसमें हमें नज़र आए थे सनी देओल, शाहरुख खान, जूही चावला, अनु कपूर, अनुपम खेर, तानवी आजमी, दलीप ताहिल। इस फिल्म में शाहरुख खान ने निगेटिव रोल निभाया और पॉजिटिव रोल निभाने वाले एक्टर को साइड कर दिया। ये भी कहा जाता है कि डर मूवी का असली हीरो शाहरुख खान ही है, क्योंकि शाहरुख खान ने इस फिल्म में अपनी एक्टिंग से सभी दर्शकों का दिल जीत लिया था। आइए इस फिल्म से जुड़ी कुछ बातें आपको बताते हैं जो आपने शायद ही सुनी हो। इस फिल्म में शाहरुख खान वाले रोल के लिए सबसे पहले संजय दत्त, अजय देवगन, अक्षय कुमार, सुरेश बेदी, आमिर खान को ऑफर दिया गया, परंतु इन सबने कुछ कारणों के वजह से इस रोल को करने से मना कर दिया। इस फिल्म में आमिर खान को साइन कर लिया गया, लेकिन जब आमिर खान को पता चला कि दिव्या भारती इस फिल्म में काम कर रही हैं तो आमिर खान ने यश चोपड़ा से शर्त रखी, आपकी फिल्म में तभी काम कर पाऊंगा जब आप दिव्या भारती को हटाकर जूही को बतौर हीरोइन के रूप में मेरे साथ लाएंगे। और यश चोपड़ा ने ठीक वैसा ही किया, दिव्या भारती को हटाकर जूही चावला को साइन कर लिया। लेकिन आमिर खान के बहुत नखरे थे। जब उन्हें इस फिल्म के एक सीन के बारे में यह पता चला कि सनी देओल आमिर खान को पंच पे पंच मारेंगे तो, तो आमिर खान ने इस फिल्म में काम करने से मना कर दिया। और इसके बाद यह रोल यश चोपड़ा ने शाहरुख खान को दे दिया। शाहरुख खान पहले ही दीवाना मूवी में काम कर चुके थे और दर्शकों के बीच में एक पहचान बना ली थी। इस फिल्म में सनी देओल वाले रोल के लिए पहले ऋषि कपूर, जैकी श्रॉफ, मिथुन चक्रवर्ती, नितिन भारद्वाज को ऑफर मिला, परंतु कुछ कारणों से इन सब ने इस रोल के लिए मना कर दिया और अंत में यह रोल सनी देओल को मिला। इस फिल्म में जूही चावला वाले रोल के लिए पहले श्रीदेवी को ऑफर मिला, परंतु श्रीदेवी ने लम्हे मूवी के फ्लॉप होने के बाद यश जी के साथ काम करना नहीं चाहती थी और इस फिल्म को उन्होंने ठुकरा दिया। इसके बाद दूसरी श्रीदेवी कही जाने वाली दिव्या भारती को इस फिल्म में यह रोल दिया गया, लेकिन आमिर खान ने इन्हें फिल्म में से हटवा दिया और अंत में जूही चावला को इस रोल के लिए कास्ट किया गया। इस मूवी का नाम पहले किरण रखा जाना था। इस मूवी का टाइटल नेम जो डर रखा गया था वह रामसे ब्रदर्स की देन है, क्योंकि यश चोपड़ा ने इस मूवी का नाम डर रखा और जब यह बात रामसे ब्रदर्स को पता चली तो उन्होंने यश चोपड़ा से यह टाइटल नेम यूज़ ना करने को कहा, क्योंकि डर टाइटल नेम रामसे ब्रदर्स ने पहले ही खरीद लिए थे। और यश चोपड़ा ने इनसे विनती की तो यह कुछ ले दे के मान गए।
darr movie बनने का श्रेय ऋतिक रोशन और उदय चोपड़ा को ही जाता है, क्योंकि इन दोनों के दिलों में ही यह फिल्म बनाने का ख्याल आया था। ऋतिक रोशन ने ही उदय चोपड़ा से बोला कि आप अपने पापा से बोलो कि वह इस फिल्म को बनाएं। इस फिल्म के एक सीन में शाहरुख खान को सनी देओल पर चाकू मारना होता है, परंतु सनी देओल को यह सीन सही नहीं लग रहा था, क्योंकि सनी देओल इस फिल्म में एक कमांडो की भूमिका निभा रहे होते हैं और एक पतला दुबला लड़का एक कमांडो पर चाकू से वार कैसे कर सकता है। सनी देओल इस सीन को बदलवाने के लिए यश चोपड़ा के पास जाते हैं और उनसे इस सीन को बदलने के लिए कहते हैं, परंतु यश चोपड़ा इस सीन को बदलने से मना कर देते हैं। सनी देओल को बहुत गुस्सा आता है और वह गुस्से में बैठे हुए थे और अपने दोनों हाथ अपनी जीन्स के अंदर मुट्ठी बंद करके बैठ गए थे। गुस्सा इतना बढ़ गया कि उन्होंने एक झटके में अपनी जीन्स ही फाड़ ली। यह देखकर वहां पर मौजूद सब भाग पड़े और इन्हीं कारणों से सनी देओल और शाहरुख खान 16 साल तक आपस में नहीं बोल पाए, लेकिन बाद में उनके बीच में सुलह हो गई और आज वह आपस में लेते हैं। वीडियो की जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, Biography By Rohit चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।